दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के विरोध में आज आम आदमी पार्टी प्रधानमंत्री आवास का घेराव करेगी। इसके चलते जाम लगने की संभावना को देखते हुए दिल्ली यातायात पुलिस ने ट्रैफिक एडवाइजरी जारी की है, जिसमें वाहन चालकों को कई मार्गों पर आने से बचने और सार्वजनिक परिवहन का अधिक से अधिक उपयोग करने की सलाह दी है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ईडी की हिरासत से सरकार को एक और निर्देश जारी किया है। यह निर्देश स्वास्थ्य मंत्रालय से संबंधित है। दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सौरभ भारद्वाज ने मंगलवार को प्रेस वार्ता कर सीएम केजरीवाल के इस निर्देश के बारे में जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि केजरीवाल को ईडी हिरासत में दिल्ली के लोगों के स्वास्थ्य की चिंता है। वोटिंग की शुरुआत होने से पहले ही कई राजनेताओं के भाषणों में बदलाव नजर आने लगा है। इस बीच केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने विवाद खड़ा कर दिया है। केरल के सीएम पिनराई विजयन ने एक भाषण में दावा किया है कि भारत माता की जय नारा एक मुसलमान ने दिया है। हालांकि विपक्ष की ओर से इस दावे पर कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। पंजाब की तेरह सीटों पर भारतीय जनता पार्टी अकेले चुनाव लड़ेंगी। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सुनील जाखड़ ने इसकी जानकारी एक्स पर दी। पंजाब में शिरोमणि अकाली दल और भाजपा के गठबंधन की अटकलें लगाई जा रही थी, मगर सुनील जाखड़ ने इन अटकलों पर विराम लगा दिया है। जाखड़ ने कहा कि भाजपा पंजाब में अकेले ही लोकसभा चुनाव लड़ेगी। कर्नाटक के मंत्री शिवराज तंगदागी ने एक चुनावी रैली में पीएम मोदी के खिलाफ विवादित टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार ने क्या युवाओं को नौकरी दी? यदि वे रोजगार मांगते हैं तो वे उनसे पकौड़ा बेचने के लिए कहते हैं। उन्हें शर्म आनी चाहिए। फिर भी अगर छात्र मोदी मोदी करते हैं तो उन्हें थप्पड़ मारा जाना चाहिए। और ऐसी डेली न्यूज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं।